ਨਸ਼ਾ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ।
Hello my beautiful family, welcome and welcome back to my channel. मैं हूं सोना और आज मैं आप लोगों के साथ ये Arabic eye look makeup share करने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले मुझे आप लोगों से कुछ बात करनी है। आप लोग जो मुझे साथ दिए हो, मुझे इतना प्यार दिए हो, उसके लिए बहुत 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 सारा thank you. आप लोगों के बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ। दो चैनल डिलीट होने के बाद थर्ड चैनल ये है मेरा। एंड सच बोलूँ तो मुझे ज़्यादा कुछ उम्मीद नहीं था, ज़्यादा कुछ दिमाग में नहीं था। मैं बस एक आदत सी हो गई थी काम करने की, youtube में आप लोगों से मिलने की, कुछ बनने की, कुछ करके दिखाने की, तो दिमाग में रह गया था। तो मुझे पता नहीं कैसे, पर थर्ड चैनल जब मैं ओपन की, लेकिन ऐसे होता है ना, धीरे धीरे वक्त बहुत गुजर गया है, 2 साल हो गया है। एंड घर वालों ने भी बोलना शुरू कर चुके हैं कि हाँ ये नहीं होगा, ये इसे छोड़ दीजिए, अब जॉब कर लीजिए, अच्छा लाइन है, MBA करके रखे हुए हो। तो ये सारे सवालों का जवाब भी बहुत ज़्यादा आ रहा था कि कुछ कीजिए। लेकिन अभी हाल फिलहाल की बात बोल रही हूँ, आप लोग मुझे जितने मिल रहे हो, जितना प्यार दे रहे हो इस चैनल को, उसके लिए बहुत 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 सारा thank you. मैं जितना भी thank you बोलूँ वो कम पड़ने वाला है, क्योंकि आप लोगों के बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ। आज भी कुछ नहीं हूँ, कल भी कुछ नहीं हूँ, कल तो बिल्कुल भी कुछ नहीं थी। आगे भी मैं वादा करती हूँ आप लोगों के बिना मैं कुछ भी नहीं रहने वाली हूँ। और उसके लिए बहुत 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 thank you, क्योंकि मैं एक्सप्रेस नहीं कर पा रही हूँ मेरी फीलिंग्स। आज जो मुझे इतनी छोटी सी खुशियाँ आप लोगों ने दिए हैं, वजह सिर्फ आप है, नो डाउट। आज मैं ये makeup लुक शेयर करने वाली हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, मैं मना नहीं करूँगी, पहले से ही बता दे रही हूँ। लेकिन हाँ, आज के इस makeup लुक में मैं कुछ आप लोगों के साथ simple tips and tricks share करने वाली हूँ। ये अरबिक I look को क्रिएट करते वक्त आप लोग आराम से ही अरबिक लुक क्रिएट कर पाओगे। बहुत ज़्यादा मेहनत तो आपको करना नहीं पड़ेगा, फिर मेरे होने की क्या मतलब है रहेगा अगर आप लोग मेहनत करोगे। ओके, तो मैं बहुत सिंपल एंड स्वीट ट्रिक्स बताऊंगी जो आप लोग कर पाओगे, ठीक है। और आज का जो आउटफिट है ये जंपसूट है, मैं ये मिंत्रा से ली थी। मुझे बहुत अच्छा लगता है इस टाइप का जंपसूट कैरी करना, वेस्टर्न लुक में क्रिएट करना। मैं स्किन केयर कर चुकी हूँ और इसीलिए फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ। स्किन केयर में आपका पहले मिस्ट, उसके बाद सीरम, उसके बाद आपका रहेगा मॉइस्चराइज़र, उसके बाद प्राइमर, ठीक है। अगर डे में makeup कर रहे हो then sunscreen lotion primer से पहले रहेगा, उसके बाद प्राइमर रहेगा, उसके बाद आपको फाउंडेशन अप्लाई करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं SQ का फाउंडेशन ले रही हूँ जो कि लो टू मीडियम कवरेज है, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है। फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मेरी जान, अगर अच्छे से ब्लेंड नहीं करेंगे तो makeup बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा।
मेरी makeup का ना एक सिंपल सा ट्रिक्स है कि आप लोग ज़्यादा makeup यूज़ नहीं, प्रोडक्ट यूज़ नहीं करोगे, ठीक है। बहुत ही कम अमाउंट का कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ टी जोन एरिया को हाईलाइट करने के लिए, अंडर आई एरिया में थोड़ा सा कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ डार्क सर्कल को इनविजिबल करने के लिए, एंड आईलिड में थोड़ा सा कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ ताकि आई शेडो का जो कलर पे ऑफ हो वो अच्छे से विजिबल हो। ओके, आप कभी भी किसी भी तरह की कोई makeup प्रोडक्ट यूज़ करते हो तो कम अमाउंट का makeup प्रोडक्ट यूज़ कीजिएगा, बहुत ज़्यादा makeup प्रोडक्ट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। रीज़न ये है कि ज़रूरत ही क्या है, अगर आपको कम अमाउंट में ही आपको अच्छे से makeup कर लिए है आपके स्किन में, then बहुत ज़्यादा makeup प्रोडक्ट यूज़ करके लेयरिंग क्यों करना है, ज़रूरत ही नहीं है। और दूसरी बात यह है, आप जितना ज़्यादा प्रोडक्ट आप यूज़ करोगे उतना आपको ब्लेंड करना पड़ेगा, उतना केकी होने का चांसेस रहेगा, उतना आपका पैच होने का चांसेस रहेगा। तो आप कोशिश कीजिएगा कम अमाउंट का makeup प्रोडक्ट यूज़ करने के लिए, ठीक है। कंटोर कर रही हूँ अरबिक I look में, कंटूरिंग बहुत ज़्यादा makeup मैटर करता है, कंटोर अच्छे से करना है। यहाँ पे मैं नोज़ एंड चीक बोन में कंटूरिंग करती हूँ थोड़ा सा। ब्रॉड फोरहेड नहीं है तो फोरहेड को मैं स्किप करती हूँ। डबल चिन का प्रॉब्लम नहीं है तो वहाँ पे भी मैं कंटोर नहीं करती हूँ। जहाँ पे ज़रूरत नहीं है वहाँ पे makeup प्रोडक्ट अननेसेसरी यूज़ मत कीजिए, ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऐसे में क्या होगा, प्रोफेशनल makeup तो आ जाएगा लेकिन क्यूटनेस भी गायब हो जाएगा, ठीक है। मैं बहुत लोगों को देखी थी पर्पल ब्लश, लेकिन मेरे पास नहीं था, तो मुझे आज बहुत ज़्यादा मन था कि मैं पर्पल ब्लश अप्लाई करूँ, इसलिए मेरे पास एक NY Bae का क्रीम लिपस्टिक था पर्पल कलर का, तो मैं उसको अप्लाई कर रही हूँ। एंड सीरियसली गाइस बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था पर्पल ब्लश, क्योंकि मेरे पास सच में नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास पर्पल ब्लश नहीं है ना तो आप ऐसे पर्पल लिपस्टिक से काम चला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। उसके बाद आपको एंटायर फेस में लूज पाउडर के हेल्प से सेट कर लेना है, केकी ना लगे, प्याज ना पड़े, ब्लेंड अच्छे से हो, तो जो makeup लुक है वो बहुत अच्छे से विजिबल होगा, इन्हांस होके आएगा आपकी ब्यूटी, नो डाउट, ठीक है। उसको अच्छे से डस्ट आउट करने के बाद यहाँ पे मैं आईब्रो सेट कर ली हूँ अपनी ऑफ कैमरा में, क्योंकि आईब्रो सेट में मुझे थोड़ा सा टाइम लगता है। ट्रांजिशन सेट में ब्लेंड कर रही हूँ क्रीज लाइन में। अरबिक I look में ना सबसे इम्पोर्टेंट होता है ट्रांजिशन सेट, जो ब्राउन शेड हम यूज़ करते हैं, एंड ब्लैक आई शेडो, ठीक है। ये दोनों का जो काम होता है वो बहुत ही अहम काम होता है। आप किसी भी I look को उठा के देख लीजिए अरबिक I look में ये दोनों शेड आपको मिलेगा ही मिलेगा, ताकि और कोई मिलेगा लेकिन ये दोनों कंपलसरी मिलेंगे, ब्राउन एंड ब्लैक। उसको ब्लेंड करना है, आउटर कॉर्नर में थोड़ा सा बाहर की तरफ ब्लेंड कीजिएगा, ठीक है। सर्कुलर मोशन में आपको ब्लेंड करना है, ब्रश को मूव करना है आउटर कॉर्नर से इनर कॉर्नर की तरफ। ब्रश में ज़्यादा आई शेडो मत पिक कीजिएगा, धीरे धीरे कलर डेवलप कीजिएगा। किसी भी तरह के कोई भी कलर आपके आईलिड में डिपॉजिट नहीं होना चाहिए, इसलिए ब्रश के हेल्प से कभी भी बहुत ज़्यादा आई शेडो पिक मत कर लीजिएगा। ब्लैक आई शेडो के साथ भी आपको सेम रूल है, आपको आउटर कॉर्नर में circular motion and crease line में आपको ब्लेंड करना है। सर्कुलर मोशन में ब्रश को मूव करना है। एक फ्लफी फ्लैट ब्रश लेना है, आउटर कॉर्नर की तरफ थोड़ा सा बाहर की तरफ ब्लेंड कीजिएगा तो आपके विंग क्रिएट होगा, जो कि ज़रूरत है आपको विंग की इस makeup में। आउटर कॉर्नर में आपको जब भी ब्लैक आई शेडो आप यूज़ करो तो ब्रश के हेल्प से बहुत ज़्यादा ब्लैक आई शेडो को पिक नहीं करना है, आपको धीरे धीरे करके कलर डेवलप करना है। अगेन एक फ्लफी ब्रश लेना है एंड जो ब्लैक आई शेडो एंड जो ब्राउन आई शेडो है उसके बीच एक हार्श लाइन आपको विजिबल होगा, उसको इनविजिबल करना है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये ट्रिक आपको आपके एंटायर लाइफ में जितने makeup लुक करोगे ना आप, उस सारे में ये काम आने वाला है। आप अपने आईलिड में किसी भी तरह का हार्श लाइन विजिबल नहीं होने दे सकते, आप उसे ब्लेंड करके अच्छे से इनविजिबल कर दीजिएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप के लिए आप प्रिपेयर रहोगे, ठीक है। और इसमें क्या होगा, आपके आईलिड बहुत ही इन्हांस होके आएगा, आपके I look बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। इसीलिए किसी भी तरह का हार्श लाइन विजिबल नहीं होने देना है। यहाँ पे मैं स्काई ब्लू कलर का पिगमेंट्स यूज़ कर रही हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। ब्लैक आई शेडो के ऊपर अगर लाइट किसी भी तरह का पिगमेंट्स यूज़ करोगे तो अच्छा नहीं दिखेगा, उसका कलर पे ऑफ जो होता है वो कम जाएगा। इसलिए यहाँ पे मैं कंसीलर से कट क्रीज कर रही हूँ और जहाँ पे हमारा क्रीज लाइन है वहाँ तक ही आपको कट क्रीज करना है, हाई कट क्रीज नहीं करना है। आपका जो ओरिजिनल क्रीज लाइन है वहाँ पे ही आपको कट क्रीज करना है। फ्लैट ब्रश लेना है एंड बहुत ही कम अमाउंट का कंसीलर लेना है, ठीक है। यहाँ पे मैं दो ट्रिक्स बता रही हूँ। पहले तो आप अपने कंसीलर के ऊपर अपने पिगमेंट्स को फिक्स कीजिए एंड उसके बाद एक फ्लफी ब्रश लेके आपके जो कंसीलर का हार्श लाइन होगा उसको इनविजिबल कर दीजिए। अदरवाइज़ आप सिर्फ कंसीलर के ऊपर में ही ब्रश को ब्लेंड कर लीजिएगा तो वहाँ पे भी आपका हार्श लाइन इनविजिबल हो जाएगा। लोअर लैश लाइन में काजल अप्लाई करके ब्राउन आई शेडो से आपको स्मज आउट करना है। ब्लैक काजल अप्लाई करना है, ब्राउन आई शेडो के साथ स्मज आउट करना है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं दो बार बोली, ठीक है, डबल बार। ओके, विंग लाइनिंग क्रिएट करना है। विंग ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है आपकी आईलिड में, आपको बस उसके ऊपर एक लाइनर अप्लाई करना है ताकि आपका जो आई का बॉर्डर है, आपका आई का जो लुक है वो अच्छे से इनहांस होके आए। इनर कॉर्नर को जब सेट करोगे आप तब लिक्विड आईलाइनर लेके जो उसका टिप है उसको अच्छे से क्लीन कीजिएगा। एंड इनर कॉर्नर में आपको एक छोटा सा पहले ट्रायंगल शेप करना है, छोटा सा ट्रायंगल शेप करना है एंड जस्ट जस्ट थोड़ा सा, मतलब कितना बोलूँ, 1 mm, बहुत ज़्यादा 1 mm डिफरेंट करके ना उसको और एक लाइन करके आपके लोअर लैश लाइन में ज्वाइन करना है, ठीक है। आउटर कॉर्नर में एक छोटा सा पेंसिल ब्रश लीजिएगा, उसको आपको ब्लैक आई शेडो लेना है एंड लोअर लैश लाइन को पैरेलल करके एक लाइनिंग ड्रॉ करना है बाहर की तरफ, ओके, जिस तरह मैं कर रही हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे वाइट काजल अप्लाई कर सकते हो। ये जो बीच का जो गैप है, किसी भी तरह का सिमर आई शेडो यूज़ कर सकते हो जो पिगमेंट्स होगा, या फिर जो लिक्विड आईलाइनर आता है, ग्लिटर आईलाइनर, उसे भी यूज़ कर सकते हो, वो भी अच्छा लगेगा, ठीक है। यहाँ पे मैं स्काई ब्लू कलर का पिगमेंट्स यूज़ की हूँ inner corner and outer corner को डिवाइड करने के लिए। Mascara डबल कोट कर रही हूँ क्योंकि मुझे फॉल्स लैशेस का शौक़ नहीं है, तो मैं Mascara डबल कोट कर रही हूँ। अगर आपको फॉल्स लैशेस का शौक़ है तो आप उसे यूज़ कर सकते हो। लास्टली बारी आती है हमारी हाइलाइटर की, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मुझे ही पता है, मुझे नहीं पता मैं कितना अच्छे से एक्सप्लेन किए, लेकिन I just really hope कि आप लोग इस चीज़ को अच्छे से समझ पा रहे होंगे। आपको हाईलाइट करना है chin, upper lips, bridge of the nose, forehead, cheek bone and brow bones. Inner corner को आपको हाईलाइट नहीं करना पड़ेगा क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो करना में है अरबिक आई लुक में, वो इनर कॉर्नर में बहुत ज़्यादा है, इसीलिए इनर कॉर्नर को आपको हाईलाइट नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको हाईलाइट करना है। मैं थोड़ा सा लुक को चेंज की थी आफ्टर that getup, क्योंकि मुझे लगा कि अरबिक I look को और थोड़ा सा इन्हांस किया जा सकता है। और सच बोलूँ तो अरबिक I look में या फिर अरबिक लुक में जो भी बोले आप, उसके सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है आँखें, क्योंकि वो मैक्सिमम टाइम अपनी फेस को कवर अप करते हैं और दिखता है तो सिर्फ आंखें दिखता है, और वो आंखें जो दिखते हैं सच में इतना खूबसूरत दिखता है ना। अगर आप मुझ पे भरोसा नहीं करते हैं तो जाके ऑनलाइन भी चेकआउट कर सकते हैं गूगल में, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, आप चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है। एंड ये मेरे आउटफिट विथ गेटअप में कुछ भी ज़्यादा ज्वेलरी कैरी नहीं की हूँ, इयरिंग नहीं, नेकलेस तो मैं करती नहीं हूँ, जंपसूट में कौन नेकलेस कैरी करता है। मैं बस यहाँ पे थोड़ा सा ऑक्सीडाइज झुमका सिटी का टाइप का की हूँ, जो उतना अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन मुझे पहला वाला लुक ज़्यादा अच्छा लगा।
था वो।
लुक आपको कौन सा लुक अच्छा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Again thank you so much for your support, for your love. मिलती हूँ मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट video में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा। Thank you so much for watching, love you all, take care, bye bye.